Hello friends, welcome back to my channel legal help in Hindi. Friends, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं हाई कोर्ट के एक बहुत ही अहम फैसले के बारे में, जहां पर सवाल ये था कि क्या एक बार चेक बाउंस के केस में किसी को दोषी ठहरा दिया जाए, उसको सजा भी हो जाए, तो उसके बाद भी उस केस में समझौता हो सकता है या फिर नहीं हो सकता। इसी बात पर विचार करना था हाई कोर्ट को। मामले की बात करें तो केस टाइटल है Alamchand versus Chamanlal and another case और इस केस की सुनवाई जस्टिस संदीप शर्मा की बेंच कर रही थी। न्यायमूर्ति संदीप शर्मा की बेंच ने कहा कि अगर दोनों पार्टीज के बीच में समझौता हो जाता है तो मामले को खत्म करने की इजाजत दी जा सकती है। मामले की बात करें तो आरोपी ने शिकायतकर्ता से कुछ पैसे लिए थे, जिसको वापस करने के लिए उसने उसे एक चेक जारी किया था, लेकिन बैंक में जाने के बाद वो चेक बाउंस हो गया था। शिकायत करने पर जब ये मामला ट्रायल कोर्ट में पहुंचा तो याचिकाकर्ता आरोपी को एनआई एक्ट के सेक्शन 138 के तहत अपराध के लिए दोषी ठहराया गया, जिसके बाद उसे तीन महीने की सजा हुई और उसे शिकायतकर्ता को चार लाख अस्सी हजार रुपए मुआवजे के तौर पर देने के लिए सजा सुनाई गई थी। जिसके बाद आरोपी ने इस फैसले को चुनौती देने के लिए एडिशनल सेशन कोर्ट में एक अपील की, जिसे खारिज कर दिया गया। फिर याचिकाकर्ता आरोपी हिमाचल प्रदेश हाई कोर्ट पहुंचा और वहां पर उसने इस मामले को चुनौती दी। हाई कोर्ट में भी इस मामले को खारिज कर दिया गया। हिमाचल प्रदेश हाई कोर्ट में मामले को खारिज करने के बाद दोनों पार्टियों के बीच में एक समझौता होता है, जिसके तहत आरोपी ने शिकायतकर्ता को मुआवजे की सारी रकम का भुगतान कर दिया। जिसके बाद आरोपी ने सेक्शन 482 सीआरपीसी के तहत एनआई एक्ट के सेक्शन 147 के तहत अदालत का दरवाजा खटखटाया और ये कहा कि उसकी सजा को कम कर दिया जाए। अब हाई कोर्ट के सामने ये मसला था कि क्या निचली अदालत के द्वारा जो उसे सजा सुनाई गई है उसे बरकरार रखना चाहिए या उसे कम कर देना चाहिए या खत्म कर देना चाहिए। क्या इस तरह की याचिका सुनवाई योग्य है और क्या चेक बाउंसेस के केसेस में एक बार सजा होने के बाद समझौता किया जा सकता है। सुनवाई के दौरान हाई कोर्ट ने गुलाब सिंह वर्सेस विद्यासागर शर्मा मामले का जिक्र किया कि कोर्ट एनआई एक्ट के सेक्शन 147 के तहत अपनी शक्ति का प्रयोग करके उन मामलों में भी अपराध को कम करने के लिए आगे बढ़ सकती है जहां पर आरोपी को दोषी ठहराया गया हो। हाई कोर्ट ने सुनवाई के दौरान कहा कि एनआई एक्ट के सेक्शन 138 के तहत दोषी ठहराए जाने के बाद आरोपी और शिकायतकर्ता के बीच में समझौता हो गया है और आरोपी ने शिकायतकर्ता को मुआवजे की पूरी रकम का भुगतान भी कर दिया है, तो उसके अपराध को कम करने के लिए जो प्रार्थना की गई है वो स्वीकार की जा सकती है।
बेंच ने सुप्रीम कोर्ट के द्वारा दिए गए एक फैसले का भी जिक्र किया। केस टाइटल है सुब्रमण्यम वर्सेस आर रास्ती। इस केस में सुप्रीम कोर्ट ने कहा था कि एनआई एक्ट के सेक्शन 147 के तहत सीआरपीसी की धारा 320 के प्रोविजन को एक साथ यूज करके समझौता किया जा सकता है। इसलिए हाई कोर्ट ने आरोपी की याचिका को स्वीकार कर लिया और ट्रायल कोर्ट के द्वारा दी गई सजा को रद्द कर दिया। जजमेंट की पीडीएफ कॉपी का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहां से आप इसे डाउनलोड कर सकते हैं। होप कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो इन्फॉर्मेशन अच्छा लगा है तो आप इस वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा।